Red rose 1980 की भारतीय हिंदी भाषा की मनोवैज्ञानिक थ्रिलर फिल्म है, जिसमें राजेश खन्ना और पूनम ढिल्लन ने अभिनय किया है। ये तमिल फिल्म सिगप्पू रोजकल की रीमेक है, जिसे एक ही निर्देशक भारती राजा और एक ही सिनेमेटोग्राफर पीएस निवास ने बनाया है। आनंद एक सफल व्यवसायी है, जिसका एक स्याह पक्ष भी है। वह दाम्पत्य लड़कियों का शिकार करता है, उन्हें बहकाता है और मार डालता है। इन कार्यवाहियों को वीडियो रिकॉर्ड किया जाता है और उनके दत्तक पिता और गुरु द्वारा देखा जाता है, जो एक अन्य विक्षिप्त महिला नफरत है, जिसे आनंद के साथ अपने अतीत में महिला सेक्स के साथ एक मोहभंग अनुभव हुआ था। बूढ़ा व्यक्ति आनंद की हवेली के एक दूर कोने में छिपा रहता है और अपने बेटे को वह काम करते हुए देखता है जो वह करने में असमर्थ है। हत्या की गई लड़कियों को आनंद के बगीचे में दफनाया गया है और उनके ऊपर गुलाब की झाड़ी उगाई गई है। आनंद की मुलाकात एक अंडरगारमेंट्स बेचने वाली लड़की शारदा से होती है और वह उसके प्रति आकर्षण विकसित कर लेता है। एक रूढ़िवादी महिला शारदा इस बात पर जोर देती है कि अगर आनंद उसके साथ अपना रास्ता बनाना चाहता है तो उसे उससे शादी करनी होगी। रोमांस आगे बढ़ता है और ऐसा प्रतीत होता है कि आनंद के लिए चीजें ढहने से पहले ही उसे मुक्ति मिल जाएगी। अपनी शादी के दिन शारदा को एक डायरी मिलती है जिसमें उसके विक्षिप्त जीवन के विवरण के साथ साथ उन लड़कियों के नाम भी शामिल होते हैं जिन्हें उसने अपने बड़े घर के एक कमरे की दीवारों पर मार डाला था। इस बीच शारदा की मुलाकात आनंद के पिता से होती है, जिनके बारे में आनंद ने उसे बताया था कि वह मंदबुद्धि है और उसे परेशान नहीं होना चाहिए और उसे अपने जीवन का सबसे बड़ा झटका लगता है। वह किसी तरह उसे अंदर बंद कर लेती है और बाहर भागने की कोशिश करती है, लेकिन जैसे ही वह जाने की तैयारी करती है, आनंद वापस लौट आता है।